हेलो दोस्तों, मेरा नाम है अशोक चौरसिया। आपका अपने educational channel education teach ashok में स्वागत। नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा और वीडियो को शेयर कीजिए।
Hello everyone, welcome back to our channel education teach ashok. तो दोस्तों आज, आज जो है हम हिंदी का एक बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक लेकर आए हैं जिसका नाम है पयार्यवाची शब्द। तो दोस्तों इस टॉपिक से हर एक एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं और जो ये टॉपिक है ये टॉपिक बहुत लोग को बहुत कठिन भी लगता है। सब लोग सोचते हैं कि कैसे याद करें, याद भी करते हैं तो लोग भूल जाते हैं। और बहुत से लोग हैं कि एक एक शब्द के तीस तीस चालीस चालीस पयार्यवाची शब्द याद करते हैं। तो इस टॉपिक में हम, हम उसी पर्यायवाची के बारे में डिस्कशन करेंगे जिससे पेपर में लगभग 10 से 12 साल से पूछे जा रहे हैं। लोग केवल वीडियो को पूरा देखिएगा और इसमें हम आपको कुछ अच्छा अच्छा कॉन्सेप्ट भी ब-, बताएंगे जिससे आप देखकर ही बता देंगे कि ये इस चीज़ का पयार्यवाची शब्द है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो चलिए पहला जो मेरा शब्द है ये है कमल। तो देखिए इसका आप पर्यायवाची रट्टा मत मारिए कि कमल का पर्यायवाची होता है जलज, सरोज, पंकज, नीरज, राजू, अंबुज, सरसिज, कंज। तो इसको आप रट्टा मत मारिए, आप इसको ऐसे समझिए कि जिस भी शब्द के अंत में जा अक्षर आ जाए तो जान लीजिए वह कमल का पर्यायवाची है। अब देखिए जलज में लास्ट में जा अक्षर आ रहा है तो आंख बंद करके आप लोग इसको टिक कीजिएगा कि ये कमल का पर्यायवाची है। अब I mean जिस भी शब्द के अंत में जा अक्षर आ गया वही कमल का पर्यायवाची होगा। अब देखिए जलज, जलज में लास्ट में जा आया, आया है तो ये कमल का पर्यायवाची हो गया। अब सरोज, सरोज में भी लास्ट में जा अक्षर आया है इसीलिए ये कमल का पर्यायवाची हो गया। इसी प्रकार पंकज, नीरज, अंबुज, राज, सरसिज और कंज के लास्ट में जो है ये जा अक्षर आ रहा है, इसी वजह से ये कमल का पर्यायवाची हो गया। तो चलिए नेक्स्ट देखते हैं। जो मेरा अगला पर्यायवाची शब्द है ये है बादल। अब देखिए, अब देखिए बादल का पर्यायवाची शब्द आप लोग या इसको रट्टा मत मारिए कि इसका जलद, जलद होता है, नीरद होता है, अंबुज होता है, पयोद होता है, वारिद, पयोदी, ये सब कुछ ना आप रट्टा मारिए। केवल यही आप लोग दिमाग में बैठाए रहिए कि जिस भी शब्द के अंत में दा अक्षर आ गया तो जान लीजिए वही बादल का पर्यायवाची हो गया। अब देखिए जलद, जलद में लास्ट में आया है दा शब्द, तो ये जो जलद है ये बादल का पर्यायवाची हो गया। अब देखिए नीरद, नीरद में भी लास्ट में दा आया है तो आंख बंद करके इसको टिक कीजिएगा कि ये बादल का पर्यायवाची है। तो केवल आपको यही चीज़ याद रखना है कि जिस भी शब्द के अंत में दा अक्षर आ गया तो वह वह शब्द जो है वो बादल का पर्यायवाची हो गया। अब देखिए इसी प्रकार अम्बुद, अम्बुद का भी लास्ट में दा आया है, और पयोद, वारिद, पयोदी, तो इन सब के लास्ट में दा आया है, तो इसीलिए ये सब बादल के पर्यायवाची होंगे। अब देखिए अगला देखते हैं, अगला है समुद्र। अब देखिए समुद्र का पर्यायवाची शब्द कैसे याद रखेंगे, कुछ भी आपको रटना नहीं है। अब केवल इसमें एक चीज़ याद रखिए कि जिस भी शब्द के अंत में धा अक्षर आ जाए तो समझ लीजिए वो जो है वो समुद्र का पर्यायवाची शब्द होगा। अब देखिए जलधि, अब जलधि के लास्ट में क्या आया है, धा अक्षर आया है, तो जो जो जलधि है ये आपका समुद्र का पर्यायवाची होगा। अब देखिए नीरदि, अब देखिए नीरद में भी लास्ट में धा अक्षर आया है, तो इसीलिए नीरदि जो है ये समुद्र का पर्यायवाची होगा। इसी प्रकार पयोधि, उदधि, सिंधु, नीरनिधि, अब्धि, वारिधि, पयोनिधि, तो ये शब्द जो हैं ये समुद्र के ये सब पर्यायवाची शब्द है। तो आपको बस यही चीज़ याद रखना है कि जिस भी शब्द के अंत में जा अक्षर आ गया वह कमल का पर्यायवाची हो गया। जिस भी शब्द के अंत में दा शब्द दा अक्षर आ गया वह बादल का पर्यायवाची हो गया। और जिस भी शब्द के अंत में धा अक्षर आ गया वही समुद्र का पर्यायवाची होगा। तो चलिए फिर अगला देख लेते हैं। अगला आपका है कमल। अब देखिए कमल से पेपर में पर्यायवाची शब्द कौन-कौन से अक्सर पूछे जा रहे हैं, केवल इसी को याद रखिएगा जो जो हम इसमें बता रहे हैं आपको। तो आइए फिर देख लेते हैं कमल से कौन-कौन से पर्यायवाची पेपर में पूछे जा रहे हैं। अब देखिए कमल का पर्यायवाची ये भी होता है नलिन, इंदीवर, अरविंद, पदम, सिद्धि, पुंडरीक, राजीव, पुष्कर, शतदल। तो इसी में से जो है कमल के पर्यायवाची अधिकतर पूछे जा रहे हैं। तो चलिए अगला देख लेते हैं। अगला है बादल। अब देखिए बादल का पर्यायवाची होता है अभ्र, जीमूत, बलाहक, वारिधर। अब देखिए इसमें से जो है बादल का सबसे ज़्यादा पेपर में पर्यायवाची पूछा जा रहा है अभ्र। ये आपका हर एक पेपर में अभ्र आ रहा है। अभ्र और जीमूत ये ये दो चीज़ जो हैं ये बादल के पर्यायवाची पेपर में बहुत ज़्यादा पूछे जा रहे हैं। इसमें जो है हम बादल का चार पर्यायवाची बताए हैं, तो आप चारों को चाहे याद रखें या ना रखें, लेकिन जो स्टार्टिंग के दोनों हैं अभ्र और जीमूत, तो इसको ज़रूर याद रखिएगा। तो चलिए फिर अगला देखते हैं। अगला है समुद्र। अब समुद्र का जो पर्यायवाची है ये होता है पारावार, अरणव, जलधाम, अकूपाद। अब देखिए इसमें से जो है समुद्र का पर्यायवाची सबसे ज़्यादा पारावार ये जो है ये पेपर में बहुत ज़्यादा बार पूछा गया है। तो आप इसमें इसमें हम आपको समुद्र का चार पर्यायवाची बताएं, तो आप चारों को याद रखें या ना रखें, लेकिन ये जो पारावार है इसे ज़रूर याद रखिएगा। I mean समुद्र का जो पर्यायवाची है ये पारावार भी होता है।
अब जैसे आपको एक चीज़ ये भी बता देते हैं कि पयार्यवाची शब्द होता क्या है। पयार्यवाची शब्द का मतलब सीधा ये है कि उसी का दूसरा नाम। देखते हैं अगला है अग्नि। अब अग्नि का पयार्यवाची क्या होता है? अग्नि का पयार्यवाची होता है अनल, शिखी, सूची, हरि, वैश्वानर, हुतासन। अब देखिए इसमें सबसे ज़्यादा पूछा क्या जा रहा है, इसमें दो चीज़ सबसे ज़्यादा पूछे जा रहे हैं, एक अनल, एक सूची और एक हरि भी। ये तीन जो है इसमें बहुत ज़्यादा पूछे जा रहे हैं। तो फिर चलिए अगला देखते हैं। अगला है अमृत। अमृत का पयार्यवाची होता है अमित, जीवन, जीवनोदक। ये तीनों पेपर में अक्सर पूछे जा रहे हैं। अब देखिए अगला जो है, अगला है अश्व। अश्व का पयार्यवाची होता है बाज, तुरंगम, घोटक, सैंदो, दधिका और सरता। ये अश्व के पयार्यवाची होते हैं। अब इसमें जो है, इसमें केवल आप एक याद रखिएगा, ये सैंदो जो है, ये सैंदो पेपर में अक्सर पूछा जा रहा है कि सैंदो जो है ये किस शब्द का पयार्यवाची है, तो सैंदो जो है ये अश्व का पयार्यवाची है। फिर अगला देखते हैं, अगला है असुर। असुर का पयार्यवाची होता है निशिचर, यातुधान, देवारी, दनुज। अब जो इसमें है असुर का पयार्यवाची सबसे ज़्यादा पेपर में इसमें से दो पूछा जा रहा है, यातुधान और देवारी। तो चलिए फिर अगला देखते हैं। अगला है आँख का पयार्यवाची। आँख का पयार्यवाची होता है चक्षु, अक्ष, दृग, विलोचन। अब जो इसमें है आँख का पयार्यवाची सबसे ज़्यादा पूछा जाता है अच्छी, ये पयार्यवाची बहुत ज़्यादा पूछा जा रहा है। अब चलिए अगला देखते हैं। अगला है आकाश। आकाश का पयार्यवाची होता है अभ्र, व्योम, अंबर। अब देखिए आकाश के पयार्यवाची बहुत ज़्यादा शब्द होते हैं, लेकिन इसमें केवल उसी शब्द को हम डाले हैं जो पेपर में अक्सर पूछा जा रहा है। तो आप केवल इसी तीन को याद रखिएगा और इससे ज़्यादा ना याद रखिएगा। अब देखिए इसमें से जो है सबसे ज़्यादा कौन सा पेपर में पूछा जा रहा है। अब आकाश का पयार्यवाची सबसे ज़्यादा इसमें से अभ्र पूछा जा रहा है और अंबर, ये दो चीज़ बहुत ज़्यादा पेपर में पूछा जा रहा है। तो चलिए फिर अगला देखते हैं। अगला है आनंद। आनंद का होता है आह्लाद। तो आप केवल इसको एक ही याद रखिएगा, ये जो आनंद का पयार्यवाची और होते हैं खुशी, प्रसन्नता, तो ये सब मत याद रखिएगा, आप केवल इसी को याद रखिए कि आनंद का पयार्यवाची आह्लाद होता है। फिर आपका इच्छा, इच्छा का पयार्यवाची होता है स्पर्धा और मर्जी। तो इसमें से जो है पेपर में सबसे ज़्यादा पूछा जा रहा है कि स्पर्धा जो है ये किसकी पयार्यवाची है, तो स्पर्धा जो है ये इच्छा की पयार्यवाची है। तो अगला देखते हैं, अगला है गणेश। अब गणेश का पयार्यवाची होता है हेरम्ब, विघ्नेश। अब जो ये जो दोनों हैं ये पेपर में बहुत ज़्यादा पूछे जा रहा है, हो रहा है। तो आप गणेश का पयार्यवाची केवल यही दोनों याद रखिएगा और ज़्यादा कुछ ना याद रखिएगा। फिर चलिए देखते हैं अगला है गंगा। गंगा का पयार्यवाची होता है मंदाकिनी, भागीरथी, त्रिपथका, सुरापगा, सुरधुनी। तो आप केवल यही पांचों इसका याद रखिएगा और जो पांचों है ये पांचों पेपर में अक्सर रिपीट होते रहते हैं। तो फिर अगला है, अगला है आपका चांद। चांद का पर्यायवाची क्या होता है? चांद का पर्यायवाची होता है सारंग, शशि, कलाप, कलाधर, कलानिधि, मयंक, सीतांश, इंदु, विधु। तो कौन सा सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, कौन सबसे ज़्यादा बार रिपीट हो रहा है। अब इसमें से दो या तीन ऐसे हैं जो पेपर में अक्सर रिपीट हो रहा है। अब जैसे सारंग हुआ, अब सारंग जो है ये पेपर में बहुत बार पूछा गया है। सारंग हुआ और इंदु, ये दो जो हैं ये बहुत बार पेपर में रिपीट हो रहे हैं, तो आप इसको अच्छे से याद कर लीजिए। अब अगला है पानी। पानी का पर्यायवाची शब्द होता है सारंग, अम्बु, उदक, अमृत, मेघपुष्प। अब जो इसमें से जो है इसमें से तीन शब्द जो हैं ये सबसे ज़्यादा पूछे जा रहे हैं। अब जैसे पानी का पर्यायवाची ये पूछा जा रहा है सबसे ज़्यादा सारंग, अम्बु, उदक, आप इन तीनों को याद कर लीजिएगा। और शेष जो है दोनों, ये जो है अमृत और मेघपुष्प, इसको चाहे याद रखें या ना रखें, लेकिन ये तीनों जरूर स्टार्टिंग वाला याद रख लीजिएगा। तो फिर देखते हैं अगला। अगला है नदी। नदी का पर्यायवाची क्या होता है? तो नदी का पर्यायवाची होता है शैलजा, अपगा, सरिता, निम्नगा, शैवालिनी, निर्झरणी, नद, प्रवाहिनी, तरंगिणी, जलमाला। तो अब देखिए इसमें इम्पोर्टेंट क्या है, तो नदी का जो पर्यायवाची है इसमें से ये पूछा जा रहा है अधिकतर कि शैलजा जो है ये शैलजा किसकी पर्यायवाची है, और अपगा, ये दो चीज़ इसमें से बहुत बार रिपीट हो रहे हैं, तो आप इन दो इन दोनों को अच्छे से याद रख लीजिएगा। अब अगला है पति। पति का पर्यायवाची क्या होता है? पति का पर्यायवाची होता है वल्लभ, भर्ता, आर्य, ईश, सहचर। अब देखिए इसमें सबसे ज़्यादा कौन रिपीट हो रहे हैं, इसमें दो चीज़ बहुत ज़्यादा रिपीट हो रहे हैं, एक आर्य और एक है ईश। अगला देखते हैं, अगला है पत्नी। पत्नी का पर्यायवाची क्या होता है? पत्नी का पर्यायवाची होता है दारा, बहु, कलत्र। अब देखिए इसमें कौन सबसे ज़्यादा रिपीट हो रहा है, तो इसमें जो है सबसे ज़्यादा रिपीट हो रहा है दारा। तो फिर अगला देखते हैं, अगला है पर्वत। पर्वत का पर्यायवाची होता है अद्रि, तुंग, नाग, धरणीधर। अब इसमें जो है इसमें सबसे ज़्यादा रिपीट हो रहा है अद्रि। अगला देखते हैं, अगला है पुत्री। पुत्री का पर्यायवाची होता है सुता, दुहिता। अब इससे जो है पेपर में ये दोनों दोनों ही पेपर में बहुत बार रिपीट हो रहे हैं, तो आप दोनों को याद रख लीजिएगा। फिर अगला है पृथ्वी। पृथ्वी का पर्यायवाची होता है इला, उर्वी, क्षिति, मही।
अब देखिए इसमें कौन सबसे ज़्यादा पेपर में पूछा जा रहा है, तो इसमें से जो है ये चारों पेपर में बहुत बार रिपीट हो रहे हैं, तो आप इन चारों को याद रख लीजिए। फिर अगला है पवन। पवन का पर्यायवाची होता है मातृस्वा, प्रभंजन, प्रवात, पवमान, गंधवह, समीरण। अब देखिए इसमें सबसे ज़्यादा कौन रिपीट हो रहा है, इसमें सबसे ज़्यादा रिपीट हो रहा है मातृस्वा और प्रवात। फिर अगला है बिजली। बिजली का पर्यायवाची होता है चपला, चंचला, तड़ित, सौदामिनी। अब इसमें जो है सबसे ज़्यादा रिपीट हो रहा है चपला और चंचला, तो आप इन दोनों को ज़रूर याद रख लीजिएगा। तो फिर अगला है महादेव। महादेव का पर्यायवाची होता है भुजरटी, गिरीश, शशि शेखर, नीलकंठ, रुद्र, व्योमकेश, विरूपाक्ष, चंद्रशेखर। तो ये जो है ये पेपर में रिपीट हो रहा है। अब देख लेते हैं इसमें कौन सा सबसे ज़्यादा बार रिपीट हो रहा है। तो इसमें जो है रुद्र जो है ये बहुत बार पेपर में पूछा जा रहा है और चंद्रशेखर। तो आप रुद्र और चंद्रशेखर और एक इसमें से ये है नीलकंठ, नीलकंठ भी बहुत बार पेपर में रिपीट हो रहा है, तो आप इसको अच्छे से याद कर लीजिए। फिर अगला है रात्रि का पर्यायवाची क्या होता है, तो रात्रि का पर्यायवाची होता है क्षणदा, विभावरी, त्रियामा, सर्वरी। अब देखिए इसमें जो है इसमें सबसे ज़्यादा रिपीट हो रहा है त्रियामा। तो फिर अगला है राजा। राजा का पर्यायवाची होता है राव, अवनीश, नरेश, महेश, महीप। अब देखिए इसमें जो है आपको दो चीज़ याद रखना है, अवनीश और महीप। फिर अगला है विष्णु। विष्णु का पर्यायवाची होता है अच्युत, जनार्दन, मुकुंद, ऋषिकेश, विश्वरूप, उपेंद्र, कमलाकांत। अब देखिए इसमें जो है इसमें एक चीज़ बहुत बार रिपीट हो रहा है, ये जो है पहला अच, अच्युत, ये जो है विष्णु का पर्यायवाची बहुत बार रिपीट हो रहा है। अब अगला है सूर्य। सूर्य का पर्यायवाची होता है मार्तंड, सबिता, पतंग, अंशुमाली, तरड़ी, हंस, विरोचन। अब देखिए इसमें सबसे ज़्यादा कौन रिपीट हो रहा है, इसमें सबसे ज़्यादा दो चीज़ बहुत ज़्यादा रिपीट हो रहा है, एक मार्तंड और एक तरड़ी। तो आइए आपको अगला बता देते हैं कि तरड़ी और तरड़ी तरुड़ी में अंतर क्या है। तो जो तरड़ी है पहले में तो अड़ी पे जो है आई I mean mean जो अड़ा है, अड़ा पे छोटी ई का मात्रा है तो इसका मतलब होता है सूर्य। और तरड़ी जो अड़ा पे बड़ी ई का मात्रा है, इसका मतलब होता है नौका। और अगला है तरुणी, तरुणी का मतलब होता है स्त्री। तो पेपर में ऐसा भी क्वेश्चन पूछता है इन तीनों में या दोनों में क्या अंतर है, तो आप अगर इसको अच्छे से पढ़ लीजिए तो आपको क्लियर हो जाएगा। तो चलिए फिर अगला देखते हैं। अगला है सिंह। सिंह का पर्यायवाची होता है शार्दुल, केहरी, केसरी, केसी, व्याघ्र। तो इसमें जो है सबसे ज़्यादा रिपीट हो रहा है शार्दुल जी है। फिर अगला है स्त्री। स्त्री का पर्यायवाची क्या होता है? तो स्त्री का पर्यायवाची होता है रमणी, कामिनी, वामा, भामा, वनिता, कांता। अब इसमें जो है इसमें सबसे ज़्यादा रिपीट हो रहा है रमणी और वामा। हाथी का पर्यायवाची क्या होता है? तो हाथी का पर्यायवाची होता है सारंग, मतंग, नाग, कुंजर, द्विरद, वारण, कुंभी, करीस, करी, करवर। अब देखिए इसमें जो है सबसे ज़्यादा रिपीट हो रहा है सारंग। सारंग और नाग, ये दो चीज़ बहुत ज़्यादा बार रिपीट हो रहे हैं। अगला है हिरन। हिरन जो है, हिरन का पर्यायवाची होता है कुरंग, सारंग, कृष्ण, सार। अब इसमें भी जो है सबसे ज़्यादा बार रिपीट हो रहा है सारंग। है सांप। सांप का पर्यायवाची होता है अही, उरग, काकोदर, चक्षुस्रवा, पन्नग, हरि। अब इसमें जो है सबसे ज़्यादा रिपीट हो रहा है पन्नग और हरि का। उरग भी कई बार पेपर में पूछा जा रहा है। फिर अगला देखते हैं हनुमान। हनुमान का पर्यायवाची होता है कपीस। अब देखिए इसमें पेपर में ऐसा भी कंफ्यूज कर रहा है। अब जैसे पा है तो पा पे बड़ी ई का मात्रा ना देकर छोटी ई का मात्रा देता है, तो इन दोनों में भी अंतर पूछता है, तो आप इसमें कंफ्यूज मत होइएगा। ये जो बड़ी ई का मात्रा पा पे लगा है इसका मतलब होता है हनुमान, लेकिन अगर छोटी ई का मात्रा पा पे लगा होता तो उसका मतलब होता है मैला या मटमैला चीज़ कोई हो तो उसका अर्थ वो होता है। अब देखिए यहाँ पे पेपर में ऐसा भी क्वेश्चन ऑप्शन में देकर कंफ्यूज करता है कि राम भक्त जो है ये क्या हनुमान की पर्यायवाची है, तो राम भक्त जो है ये हनुमान की पर्यायवाची नहीं होती है। तो अगला है सोना। सोना का पर्यायवाची होता है हाटक, सुवर्ण, तपनीय, महारजत, हृदय। अब देखिए इसमें जो है इसमें सबसे ज़्यादा रिपीट हो रहा है हाटक और सुवर्ण। तो फिर अगला है पत्थर। पत्थर का पर्यायवाची होता है उपल और अस्म। अब ये जो है ये दोनों पेपर में रिपीट ज़्यादा बार हो रहे हैं, तो आप इन दोनों को याद कर लीजिएगा। फिर अगला है मोर। मोर का पर्यायवाची होता है सिखी, मेह प्रिय, मेह नर्तक, नीलकंठ, सीतापांग।
अब इसमें जो है, इसमें दो चीज़ रिपीट हो रहे हैं, एक है आपका सिखी और दूसरा आपका है नीलकंठ। अगला है दुर्गा। दुर्गा का पर्यायवाची होता है कल्याणी, सांभवी, अम्बा। अब ये तीनों पेपर में रिपीट हो रहे हैं तो आप इन तीनों को याद रख लीजिएगा। फिर अगला है लक्ष्मी। लक्ष्मी का पर्यायवाची पेपर में बहुत बार आ रहा है तो आप लक्ष्मी का पर्यायवाची जो है इसको डेफिनेटली याद कर लीजिएगा। तो लक्ष्मी का पर्यायवाची होता है इंदिरा, श्री सिंधुजा। फिर अगला है पार्वती। पार्वती का पर्यायवाची होता है भवानी, अंबिका, दुर्गा, रुद्राणी, शैलजा, अभया, शैलसुता और गिरिजा। तो आप इसमें से जो है, इसमें से दो से तीन शब्द जो है पेपर में पूछे जा रहे हैं। पेपर में ऐसा पूछता है कि भवानी जो है ये किसका पर्यायवाची है, तो ये जो है ये पार्वती का पर्यायवाची है। और शैलजा भी पेपर में आता है और इसमें से एक है अभया। तो ये तीनों पेपर में अधिकतर पूछे जाते हैं। अब आते हैं नेक्स्ट जो है, नेक्स्ट है कृष्णा। कृष्णा का पर्यायवाची होता है नागर। फिर अगला है भ्रमर। भ्रमर का पर्यायवाची होता है भृंग, अली, चंचरीक, शिलीमुख, मधुप, मिलिंद। अब इसमें से जो है ये, इसमें से जो आपको बताएं इसमें से पूरा का पूरा पर्यायवाची शब्द आता है। और भ्रमर जो है ये पेपर में 99 बार पूछा गया है, तो आप भ्रमर का पर्यायवाची ये छह जो हम आपको बताए हैं इसको पूरा याद कर लीजिएगा। और इसमें से कंपलसरी पेपर में पूछा जाता है कि भ्रमर का पर्यायवाची। तो फिर चलिए यमुना, ये भी बहुत बार पेपर में रिपीट हो रहा है, तो आप इसको भी भ्रमर की तरह पूरा याद कर लीजिएगा। अब यमुना का पर्यायवाची होता है कालिंदी, अर, अर्कजा, अर्कजा, रवितनया, कृष्णा, सूर्यजा। तो ये भी पेपर में बहुत बार रिपीट हो रहा है, तो आप इसको भी पूरा याद कर लीजिएगा। फिर अगला है तरंग। तरंग का पर्यायवाची होता है उर्मी, लहर, बिची। आप इसको भी पूरा याद कर लीजिएगा। फिर अगला है क्रोध। क्रोध का पर्यायवाची होता है अमरस, रोष, कोप। इसको भी तीनों अच्छे से याद कर लीजिएगा। फिर अगला है दुर्गा। दुर्गा का पर्यायवाची होता है मीनाक्षी। तो अभी हाल ही में पेपर में आया था यूपी ट्रिपल एस सी में कि मीनाक्षी जो है ये किसकी पर्यायवाची है, तो ऑप्शन में दिया था दुर्गा, पार्वती, लक्ष्मी, सरस्वती। तो आप लोग उसमें कंफ्यूज मत होइएगा। तो मीनाक्षी जो है ये दुर्गा का पर्यायवाची होता है। फिर अगला है सारंग। अब देखिए सारंग जो है ये बहुत बार रिपीट हुआ है इससे पहले के पर्यायवाची में। तो सारंग जो है ये पांच शब्द का पर्यायवाची होता है। ये होता है हाथी का भी पर्यायवाची सारंग होता है, हिरण का भी, सांप का भी, जल का भी और चंद्रमा का भी पर्यायवाची सारंग होता है। तो आप इसको ऐसे एक ही बार में याद रख लीजिए कि सारंग का पर्यायवाची होता है हाथी, हिरण, सांप, जल, चंद्रमा। फिर अगला है अभ्र। अभ्र भी कई बार रिपीट हुआ, तो अभ्र जो है ये बादल और आकाश दोनों का पर्यायवाची होता है। फिर अगला है शिखी। शिखी का पर्यायवाची होता है अग्नि और मोर, तो आप इसको भी याद कर लीजिएगा। फिर है आपका हरि। हरि जो है ये सांप और अग्नि दोनों का पर्यायवाची होता है। फिर अगला है नीलकंठ। नीलकंठ जो है ये मयूर और महादेव दोनों का पर्यायवाची होता है। फिर अगला है भवानी। भवानी का पर्यायवाची होता है दुर्गा और पार्वती। फिर अगला है अंबिका। अंबिका का पर्यायवाची होता है दुर्गा और पार्वती। आई मीन दुर्गा और पार्वती दोनों के पर्यायवाची होते हैं अंबिका। फिर हमारे वीडियो का लास्ट जो है ये है शैलजा। शैलजा जो है ये नदी और पार्वती दोनों का पर्यायवाची होता है। तो I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। तो आप इस वीडियो को एक से दो बार रिपीट करके पूरा अच्छे से एक बार और देख लीजिएगा और नोट्स में भी अपने लिख लीजिएगा इसको और अच्छे से याद कर लीजिएगा। तो अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा और शेयर भी कीजिएगा और हमारे चैनल पे अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए फिर अगले वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।